हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर आप सबके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे किचन के tips एंड ट्रिक लेके आई हूँ, जो काफ़ी यूज़फुल है, बहुत काम के है। अभी गर्मियाँ स्टार्ट होने वाली है तो गर्मियों के लिए काफ़ी यूज़फुल tips एंड ट्रिक है। और अभी होली आने वाली है तो उसके लिए भी बहुत ही अच्छे ट्रिक है जो आपको बहुत पसंद आएगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो सबसे पहला है हमारा नारियल को लेकर। नारियल का छिलका निकालना बहुत ही मुश्किल लगता है और कभी-कभी तो हाथों में भी लग जाता है। तो सबसे सिंपल तरीका बता रही हूँ, पहले भी मैंने शेयर किया हुआ है एक ट्रिक कैसे हम नारियल को अलग कर सकते हैं छिलका उसका। तो ये मेरा दूसरा है और भी बहुत सारे मैंने tips एंड tricks शेयर किए, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो आप क्या करें, बड़ा बर्तन ले और उसमें पानी गर्म करने के लिए रख दे। पानी अच्छा से गर्म हो जाए फिर उसमें नारियल डाल दे और नारियल जब आप डाल दे तो उसके बाद फ्लेम को हाई रखें और इसे एक उबाल आने दे। आप चाहे तो इसे ढक भी सकते हैं, ढक के एक से दो उबाल आने दे और उसके बाद आप इसे थोड़ी देर बाद इसी गर्म पानी में रहने दें और फिर इसे निकाल ले। फिर देखिए आपका नारियल का जो छिलका है ना अपने आप अलग हो जाएगा, आपको ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये आसानी से एकदम जो छिलका है इसका पूरा गोल का गोल निकल जाएगा, आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप जब गर्म पानी में से निकालें, इसे थोड़ा ठंडा होने दें, नहीं तो गर्म आपसे हाथ नहीं लगाया जाएगा। तो आप इसे ठंडा करके सिर्फ इसके जो किनारे है वो आप चाकू से इस तरीके से स्क्रैप कर ले और ये आप देखेंगे आसानी से निकल जाता है। अगर आप गर्म पानी में नहीं डाल के निकालना चाहते तो फ्रीजर में रख दे रात भर के लिए, सुबह आप देखिए अपने आप वो छिलका से अलग हो जाएगा। और ये गर्म पानी में भी डाल के आप कर सकते हैं, इससे कोई टेस्ट ख़राब नहीं होगा नारियल का। आप जो भी बनाना चाहते हैं इससे रेसिपी बना सकते हैं आसानी से। चलिए नेक्स्ट है हमारा मटर को लेकर। तो अभी क्या है ना, सर्दियाँ ख़त्म हो रही है तो मटर को कैसे स्टोर करके रखें, तो वही मैं आपको आज बता रही हूँ। तो मटर देखिए इतने सारे हैं, अब छोटे बच्चे हो तो उनकी हेल्प ले ले, उन्हें थोड़ा सा इस तरीके से ट्विस्ट करके छीलना सिखा दे तो वो आसानी से खोल लेते हैं। नहीं तो छोटे बच्चे क्या होते हैं ना, उनको खोलने में बहुत प्रॉब्लम होती है, वो काफ़ी हेल्प करते हैं। तो आप घर में किसी की भी हेल्प लेकर मटर को छील ले पहले अच्छी तरीके से, और हो सके तो आप इसे एक बार धो लें। अब इसे हमें बॉईल करना है, तो बॉईल करने के लिए क्या करेंगे, पानी लेंगे बड़ा बर्तन में और पानी इतना लेंगे कि हमारा मटर जो है ना इसके अंदर डूब जाए। और पानी को पहले उबाल लेना है अच्छी तरीके से। पानी में जब उबाल आ जाए उसके बाद इसमें हम डालेंगे चीनी। चीनी हमें किस लिए डालना है, आप मटर में चीनी हमें इसलिए डालना है क्योंकि जो उसका कलर है ना वो चेंज ना हो और मटर में थोड़ी सी मिठास बनी रहे। जब हम इसे स्टोर करके रखें, जब इसकी सब्ज़ी बनाएं तो मिठास इसकी बनी रहे।
और इसे डालने के बाद हमें डाल देना है मटर। और मटर डालने के बाद इसे ढक के ना पकाए, इसे खुले में ही एक उबाल आने दे। जब पानी में उबाल आने लगेगा तो उसके बाद हमें गैस कर देना है बंद फटाफट से। मटर को हमें पकाना नहीं है, बस उबलते पानी में डालना है और एक से दो मिनट ज़्यादा नहीं, फटाफट इसे हमें निकाल के ठंडा पानी में डाल देना है। तो आप अलग दूसरे बर्तन में ठंडा पानी या फिर बर्फ़ डाला हुआ पानी रखें और उसमें डाल दें फटाफट मटर को। ज़्यादा ना पकाएँ, नहीं तो फिर ये ज़्यादा पक जाएगा, फिर हम इसे स्टोर करना चाहते हैं, स्टोर नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से ठंडा पानी में डालने के बाद और इसे हम फटाफट किसी कपड़े के ऊपर फैला देंगे या फिर आपके पास जो बड़े बर्तन, जाली वाले बड़े बर्तन हो तो उसमें भी छान के रख सकते हैं। और थोड़ा सा इसका पानी सूख जाए, फिर आप इसे जीप लॉक बैग में डाल के फ्रीजर में स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरीके के छोटे छोटे पाउच में आप रखेंगे तो जो आप तो बनाने टाइम आपको आसानी होगी। छोटे पाउच में रखना ज़्यादा अच्छा होता है। जितनी आपकी ज़रूरत है आप उस छोटे पाउच में से निकाल सकते हैं। बड़े पाउच में रखने से क्या होता है ना, सब निकालते हैं, फिर वापस रखते हैं। हवा और हवा, बाहर की हवा लगती है, फिर वो मटर ख़राब हो जाते हैं। तो आप इसे छोटे छोटे पाउच में फ्रीजर में स्टोर करके ही रखें। चलिए हमने गर्मियों के लिए मटर तो स्टोर कर लिया है। अब हम बनाते हैं तरबूज से बहुत ही अच्छा ड्रिंक। तो अभी तरबूज आने लगे हैं और काफ़ी मीठे भी होते हैं। तो हमें तरबूज को इस तरीके से कट कर लेना है। अब इसमें डालेंगे चीनी। चीनी आप स्किप भी कर सकते हैं, नहीं डालना चाहते हैं तो इसे छोड़ भी सकते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़े से पुदीने के पत्ते। और आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। मैं यहाँ पर हैंड ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ, उसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे हम अच्छा सा पीस लेंगे इस तरीके से। और ये तैयार हो गया है। अब एक ग्लास लेंगे, उसमें डालेंगे थोड़े से बर्फ़, काला नमक, पुदीना के पत्ते, नींबू का रस और इसमें डालेंगे जो सोडा वाटर होता है वो डालेंगे। अगर वो नहीं डालना चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं, पानी से भी बना सकते हैं। तो लीजिए तैयार हो गया वाटरमेलन कूलर बनके, झटपट सा बन जाता है। एक बार ट्राई कीजिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए होली खेलने की भी तैयारी कर ही लेते हैं। तो यहाँ पर होली खेलने जाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, नेल के अंदर भी नाखून के जो है ना उसके अंदर भी कलर चले जाते हैं और वो बहुत गंदे दिखते हैं। तो उसकी तैयारी आप कैसे करें, तो उसके लिए आप सबसे पहले जो आपके नेल्स हैं उसमें नेल पॉलिश लगा लें। और इस तरीके से मैंने तो पहले से ही लगा रखा है, फिर भी मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। और अगर आपके नेल पॉलिश लगा रहे हैं तो आप साइड में अगर नेल पॉलिश लग भी जाता है तो उसके लिए आप क्या करें, साइड में आप पहले वैसलीन लगा लें या फिर कोई भी जो बॉडी लोशन होता है वो लगा ले, फिर उसके बाद नेल पॉलिश लगाएं। तो जो एक्स्ट्रा नेल पॉलिश लग जाते हैं ना वो फैलेंगे नहीं और आसानी से वो उतर जाएंगे। देखिए यहाँ लग गया है, मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ, ये आसानी से निकल जा रहा है। और एक और है, अगर आपके नेल्स बड़े हैं ना तो आप क्या करें, उल्टा करके उसके दूसरी तरफ भी इस तरीके से नेल पॉलिश लगा ले। तो जब आप कलर लगाएंगे ना तो वो नेल पॉलिश नेल पॉलिश की वजह से अंदर तक नहीं जाएंगे, फिर आप आसानी से रिमूवर से निकाल सकते हैं।
चलिए, आपने वाइट सॉस पास्ता खाया है, रेड सॉस पास्ता खाया तो आज हम बनाते हैं पिंक सॉस पास्ता। एकदम सिंपल तरीका है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, जो बीट रूट होता है ना, चुकंदर होता है, उसे हमें छील लेना है और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। बहुत ही आसान है और इसके लिए हमें नहीं प्याज, लहसुन किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपको बहुत पसंद आएगी और बच्चे, और ये बच्चे तो बीट खाते नहीं है, लेकिन उस, उन्हें इस तरीके से खिलाइए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप टिफ़िन में भी बच्चों को दे सकते हैं। अब इसे हमें पीस लेना है, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए पेस्ट हो गया है तैयार। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे बटर, और बटर के साथ इसमें तेल भी डालेंगे। और तेल मैंने यहाँ पर एक चम्मच लिया है और एक चम्मच बटर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच मैदा और इसे डालने के बाद हमें भून लेना है। कम आंच पे कलर चेंज ना हो उतना हमें मैदे को भून लेना अच्छी तरीके से। जब मैदा भून जाए उसके बाद इसमें हम डालेंगे दूध। तो दूध को थोड़ा सा गर्म ही दूध ले ताकि गांठें ना पड़े। तो जब भी आप वाइट सॉस बनाएं पास्ता के लिए तो उसमें दूध थोड़ा सा गर्म ही डालें कि ताकि उसमें लम्स ना आए, गांठें ना बने। और इसे डालने के बाद लगातार चलाते हुए आपको पकाना है, नहीं तो क्या होगा ना, नीचे तले में बैठ जाएगा मैदा। तो इस तरीके से चलाते हुए हमें पका लेना है। देखिए थोड़ी देर में गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। अब इसमें हमें डालना है चीज़। तो मैं यहाँ पे दो अमूल के चीज़ क्यूब ले रही हूँ। आप कोई सा भी चीज़ ले सकते हैं, अगर आपके पास स्लाइस है तो वो भी डाल सकते हैं इसमें। अब इसमें हम डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च आधी छोटी चम्मच, चिली फ्लेक्स आप स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं, थोड़े से ओरिगानो, और साथ में हम इसमें डालेंगे नमक। और इसमें नमक आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि चीज़ भी थोड़ा सा सॉल्टी होता है, बटर भी हमने लिया है। तो नमक स्वाद अनुसार ऐड करें। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने बीट चुकंदर पीस के तैयार किया था पेस्ट, वो डालेंगे। और इसे डाल के हम कर देते हैं अच्छी तरीके से मिक्स। और इसे डालने के बाद कोई टेस्ट चेंज नहीं होगा क्योंकि चुकंदर का कोई अपना टेस्ट नहीं होता है। इसे डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर ले और थोड़ी देर पका ले। और ये पास्ता के लिए सॉस हमारा हो गया तैयार। इसे फ्रीजर में आप स्टोर करके रख सकते हैं। चलिए पिंक सॉस तो बना लिया, पास्ता भी बना ही लेते हैं। तो एक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे तेल। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और स्वीट कॉर्न। यहाँ पर सब्जियाँ आप अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं। और इसे डाल के हमें हाई फ्लेम पर कर लेना है कुक। और इसी के साथ इसमें हम डाल देते हैं नमक, कुटी हुई काली मिर्च और कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। बस हमने सारे सॉस में तो सारी चीज़ें ऐड की है। तो यहाँ पर जितनी आपको पास्ता बनानी है उतनी सॉस डालिए और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। फिर इसमें हम डाल देंगे बॉईल किया हुआ पास्ता और इसे डालने के बाद कर देना है मिक्स। आप चाहें तो यहाँ पर चीज़ भी और ऐड कर सकते हैं। और ये लीजिए हमारा पिंक सॉस पास्ता बनके तैयार हो गया है। और एक गर्मा गर्म पास्ता तैयार है। आप इसके ऊपर चीज़ डालिए, इसे सर्व करें। आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आप सबके साथ फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.